नमस्कार साथियों, आज chandra institute allahabad स्टूडियो में हमारे साथ हैं SUMIT KUMAR जी। आपने UPTGT 2021 मैथमेटिक्स में 29th Rank हासिल की है, तो बहुत बहुत बधाई SUMIT KUMAR जी। आप आज हम जानेंगे कि किस प्रकार से आपने संघर्ष करके इस सफलता को हासिल की है और आपका फैमिली बैकग्राउंड क्या है। तो मैं चाहूँगा दो शब्द SUMIT KUMAR जी।
मेरा नाम SUMIT KUMAR, मैं हमीरपुर डिस्ट्रिक्ट से बिलोंग करता हूँ और मेरा संघर्ष काफ़ी भरा रहा, संघर्ष भरा रहा, क्योंकि मेरे पिताजी एक नॉर्मल फैमिली से बिलोंग करते हैं, उनकी छोटी सी एक दुकान है। तो मैंने काफ़ी मेहनत किया हुआ था, मेरा ये पहला अटेम्प्ट था। पहले अटेम्प्ट में टीजीटी में मैंने ट्वेंटी नाइन्थ रैंक प्राप्त की है और सर को भी मैं धन्यवाद देना चाहूँगा जिन्होंने मुझे मौका दिया इस बात को बोलने के लिए, कहीं ना कहीं आप तक पहुँचाने के लिए। तो उसके लिए सर बहुत बहुत धन्यवाद।
SUMIT KUMAR जी, आप बहुत सारे विद्यार्थी जब तैयारी करते हैं तो बहुत परेशान रहते हैं, ढेर सारे उनके कॉल आते हैं। मैं चाहता हूं कि आज हम लोग इस लाइव सेशन के माध्यम से छात्रों को यह बता पाएं ताकि उनके प्रश्न, जो क्वेश्चन, जो दुविधा रहती है तैयारियों के दरमियान, जो उनको उलझने रहती हैं, वो सारी उलझनें दूर हो सकें। तो यही पूछना चाहेंगे कि तैयारी के दरमियान बीच-बीच में क्या आपको भी किसी प्रकार की उलझन आई, तो आपने उसके लिए क्या किया फिर?
हाँ सर, प्रॉब्लम्स बीच बीच में बहुत आती रहीं। कभी कभी ये लगता था कि सिलेबस समय से कैसे करें पूरा, कैसे पढ़ाई करें, उसके लिए क्या टारगेट बनाएं। तो उसके लिए मैंने बहुत सी चीज़ों को पहले एनालिसिस किया हुआ, किस तरीके से मैंने पूरा इंफ्रास्ट्रक्चर बनाया हुआ था। तो बहुत एन सी ई आर टी की कुछ बुक्स थी, उनको बहुत अच्छी तरह से पढ़ी, डीप नॉलेज करी उनके लिए। और इसके बाद प्रैक्टिस सेट जो मेन होता है, इसका प्रैक्टिस सेट ही बहुत इंपॉर्टेंट होता है। तो प्रैक्टिस सेट से कहीं ना कहीं थोड़ा सा समय समय पर मुझे मोटिवेशन भी मिलता गया कि नहीं, हाँ, कुछ हम कर पा रहे हैं, अच्छा रिस्पॉन्स दे पा रहे हैं, खुद हम समझ जाते हैं प्रैक्टिस सेट से। तो पहले ही अटेम्प्ट में मैंने सफलता हासिल की है, ट्वेंटी नाइन्थ रैंक आई है।
ठीक है, मैथमेटिक्स में मैं आपसे जानना चाहूँगा कि किस पार्ट पे आपने अधिक फोकस किया, कौन से ऐसे पार्ट थे जो इम्पोर्टेंट हैं और आपने अधिक फोकस किया?
इसमें सबसे पहले मैंने कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री और कैलकुलस, ये जो बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक होते हैं, तो इन पर ज़्यादा फोकस किया हुआ है। और छोटे-छोटे कई सारे टॉपिक हैं सेट्स को लेकर, कुछ बीएससी के भी टॉपिक हैं, ग्रुप थ्योरी के लेकर, उनके, उनके अच्छी तरह से थोड़ा सा छोटे-छोटे जो पॉइंट्स होते हैं उनको मैंने कवर किए। और जितना भी रेफरेंस पोर्शन होता है उनको अच्छी तरह से कवर किया। क्वेश्चन बाद में हम सॉल्व करते हैं, सबसे पहले जो रेफरेंस से जो छोटे-छोटे पॉइंट्स निकल के आते हैं, बहुत सारे क्वेश्चन इन पॉइंट से ही बन के निकलते हैं, तो इन पर मैंने ज़्यादा फोकस किया।
इस बीच आप अपने आप को सकारात्मक कैसे बनाए रख पाए?
हाँ, ये तो सर बहुत इंपॉर्टेंट बात है सकारात्मक के लिए। होता क्या है कि जब हम प्रिपरेशन करते हैं तो बहुत से नेगेटिव थिंक वाले लोग हमें मिलते हैं कि ऐसा से ऐसा होता है, रैंक मतलब बहुत ज़्यादा हाई मेरिट जाती है, तो ऐसे बहुत से लोग मिलते हैं। तो मैं यही आपसे कहना चाहूँगा कि जो लोग इनसे सिलेक्टेड हैं, कहीं ना कहीं वो आपको अच्छी तरह से रिस्पॉन्स दे बता सकते हैं कि आपको किस तरीके से क्या करना है, किस हिसाब से मेरिट जाती है और कितना टाइम मैनेजमेंट कैसे क्या करना है। तो आप उन्हीं लोगों से मिलिए जो सकारात्मक आपको दे सकें, थिंक दे सकें।
सुमित जी, एक प्रश्न जो विद्यार्थियों को बहुत उलझन में डालती है, जो पीसीएम से बीएससी हैं, ऐसे विद्यार्थी मैथमेटिक्स टीजीटी की तैयारी करें या साइंस से तैयारी करें?
हाँ हाँ, ये तो बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है क्योंकि बहुत से लोग बीएससी करते हैं पीसीएम से, लेकिन फाइनल में हमें कहीं ना कहीं एक सब्जेक्ट को छोड़ना होता है। तो अगर आप लोग UPTGT मैथमेटिक्स से करना चाहते हैं तो आपको मैथमेटिक्स होना तो बहुत ज़रूरी है। तो मैथमेटिक्स साथ हो सकता है आप फिजिक्स भी ले सकते हैं और केमिस्ट्री भी ले सकते हैं, लेकिन अगर आपने मैथमेटिक्स छोड़ दी तो आप UPTGT मैथमेटिक्स से नहीं निकाल सकते। होता क्या है कि देखिए, साइंस वर्ग से अगर आप कर रहे हैं टीजीटी तो उसमें आपका जो पेपर होता है उसमें फिजिक्स के भी क्वेश्चंस होते हैं और केमिस्ट्री के भी क्वेश्चन होते हैं 125 क्वेश्चनों में। तो होता क्या कि यहाँ पर हमें दो दो सब्जेक्टों की कमांड रखनी होती है, इलेवन ट्वेल्थ की फिजिक्स भी चाहिए और केमिस्ट्री भी चाहिए। तो मेरा मानना ये है कि मैथमेटिक्स में आप ज़्यादा अच्छा कर पाओगे क्योंकि ये एक सब्जेक्ट को लेकर है, इसमें टोटल 125 क्वेश्चन मैथमेटिक्स के होंगे। तो मेरा मानना यही है कि मैथ में, और फिर होता क्या है कि कभी-कभी जो स्टूडेंट्स दोनों में पकड़ होती है, साइंस में, फिजिक्स में भी, केमिस्ट्री में, अगर आपके दोनों में पकड़ है तो कर सकते हैं। मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि साइंस में की ओर ना जाइए, मैथमेटिक्स में अगर आपकी अच्छी पकड़ है, अगर फिजिक्स में है केमिस्ट्री में नहीं है, तो आप फिर मैथमेटिक्स की ओर ही जाइए।
एक प्रश्न ये मेरे मन में आ रहा है कि तीन से चार महीने की तैयारी पर्याप्त होती है या इसके लिए थोड़ा लंबे समय से तैयारी करनी चाहिए, एक साल डेढ़ साल का समय देना चाहिए, कितना टाइम देना चाहिए?
हाँ तो सर, तैयारी के लिए तो आपके पास तीन से चार मंथ पर्याप्त ही होते हैं, लेकिन उसके लिए आपका बेस जो है वो कहीं ना कहीं थोड़ा सा स्ट्रांग ही रखना पड़ेगा। अगर आप शुरुआत से पढ़ने जा रहे हैं तो आपके लिए काफ़ी स्ट्रगल रहेगा, और अगर तीन से चार मंथ में चाहिए तो आपको टॉपिक बाय टॉपिक एक इंफ्रास्ट्रक्चर बनाना पड़ेगा, चैप्टर बाय चैप्टर की इस क्वेश्चन इसमें कितने नंबर का आता है, इस चैप्टर से कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री से कितने का आता है, कैलकुलस से कितने का आता है, तो उसी हिसाब से आपको पूरा एक इंफ्रास्ट्रक्चर बनाना पड़ेगा, उसी के हिसाब से आपको टाइम देना पड़ेगा। और बेसिक सी चीज़ें जो मैंने बार बार कहता हूँ, जो रेफरेंस होते हैं छोटे छोटे पॉइंट्स, उन पर ध्यान रखने होंगे, उनके लिए एक अलग से एक बढ़िया नोट्स तैयार करिए तो वो ज़्यादा फायदेमंद रहेंगे।
महत्वपूर्ण प्रश्न ये है कि UPTGT और एलटी ग्रेड की तैयारी क्या एक साथ की जा सकती है, इनके सिलेबस में क्या अंतर है, इस पे थोड़ी सी चर्चा करें।
जी सर, बिल्कुल की जा सकती है। एलटी ग्रेड और UPTGT में बिल्कुल अच्छी तैयारी की जा सकती है। दोनों का सिलेबस सेम ही होता है, बस थोड़ा सा एलटी ग्रेड में क्वेश्चंस जो होते हैं थोड़ा सा लेवल हल्का सा ज़्यादा होता है, और बाकी आपको पता ही होगा कि उसमें आपके थर्टी क्वेश्चंस और होते हैं, जीएस पोर्शन का होता है, बाकी सिलेबस दोनों में सेम ही होता है। बाकी अच्छी से तैयारी दोनों की की जा सकती है। अगर आपने UPTGT करी तो वो ही एलटी ग्रेड के लिए है।
क्या प्रथम प्रयास में UPTGT के एग्ज़ाम को क्वालिफाई किया जा सकता है और ऐसे में प्रथम प्रयास कर रहे अभ्यर्थी को क्या-क्या सावधानियाँ बरतनी चाहिए?
जी सर, बिल्कुल। उसके लिए सर मैं खुद अपने आप में एक एग्जाम्पल हूँ, क्योंकि मेरा ये टीजीटी में पहला ही प्रयास था। अभी मेरे जो 2019 में मेरा बीएड हुआ समथिंग, तो मैं, मैंने पहले ही प्रयास में टीजीटी में सफलता हासिल की है 29 रैंक के साथ। होता क्या है कि देखिए पहले प्रयास में बहुत सी प्रॉब्लम्स आती हैं कि आप कैसे पेपर को अटेंड करेंगे, क्योंकि टाइमिंग आपके लिए उतनी ही रहती है, दो घंटे की ही रहती है, तो उसमें आपको अच्छी तरह से प्रिपरेशन करनी होगी। टाइम के लिए मैं आपको बहुत इंपॉर्टेंट बता दूं, होता क्या है कि मैथमेटिक्स में मेरिट जा, कम जाने का एक रीज़न यही होता है कि आता हमें सब कुछ होता है, लेकिन हम समय से कर नहीं पाते हैं क्वेश्चन को, तो वो हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। उसके लिए मैं आपसे बात कर रहा हूँ। तो देखिए करना क्या होता है, देखिए आपके पंद्रह मिनट गोले भरने में चले जाते हैं, पाँच मिनट वेरिफिकेशन में चले जाते हैं, तो आपके लिए 125 करने क्वेश्चन करने के लिए 100 मिनट मिलते हैं। तो मैं आपसे ये कहना चाहता हूँ, जिस तरीके से मैंने किया तो वो मैं आपको बताना चाहूँगा। तो मैंने क्या किया कि सबसे पहले क्वेश्चन पहले क्वेश्चन से उठाया, और होता क्या है कि आपको ये 125 क्वेश्चन में 40 क्वेश्चन समथिंग, 35 से 40 क्वेश्चन, 45 भी हो सकते हैं, वो तो आपकी स्टडी पर डिपेंड करता है। ये जरूर है कि 35 से 40 क्वेश्चन आपको ओरली मिलेंगे, जिनमें आपको कोई भी पेन चलाने की जरूरत नहीं है, देखते ही बन सकते हैं। तो आपको होता क्या है कि आप पहले क्वेश्चन से पढ़िए, और मैंने तीन राउंड दो राउंड में पूरे पेपर को एनालिसिस को किया हुआ था। तो पहले क्वेश्चन से उठाइए और सारे क्वेश्चन पढ़िए। हो सकता है 125 क्वेश्चन तक, हो सकता है कि आपको कुछ क्वेश्चन ऐसे मिल जाएँगे कि जिनको आपको देखते ही टिक लगा देने होंगे। तो मैंने ऐसे किया कि मैंने पहले क्वेश्चन से उठाया और सब क्वेश्चन को पढ़ता गया, तो मैंने उन क्वेश्चनों को तुरंत टिक कर दिया कि इसका ये क्वेश्चन सही है। तो फर्स्ट राउंड में मेरा ये पूरा 125 क्वेश्चन मैंने 50 मिनट में पढ़ लिए थे, और वो भी 70 क्वेश्चन 50 मिनट में किए थे। इसके बाद मुझे वहीं पढ़ते समय, तो क्वेश्चन चूंकि सभी पढ़ने हैं, तो पढ़ते समय मैंने क्या देखा कि ये क्वेश्चन में कैलकुलेशन है ज़्यादा बन जाएगा, लेकिन कैलकुलेशन है थोड़ा सा कैलकुलेशन के बाद बनेगा। तो मैं वहीं वहीं पढ़ते पढ़ते मैंने एक सर्कल लगाया हुआ था कि ये सर्कल वाले क्वेश्चन मैं सेकेंड राउंड में देखूंगा, कैलकुलेशन है।
और जो क्वेश्चन लग रहा है अपने आप से अच्छा कोई नहीं जान सकता कि ये क्वेश्चन हमसे नहीं बनने वाला है, तो मैंने उनको क्रॉस कर दिया कि ये क्वेश्चन चैलेंज नहीं करना है। अगर आप उन क्वेश्चनों को चैलेंज करेंगे तो कहीं ना कहीं आप उसी क्वेश्चन में आप पूरा टाइम वेस्ट कर देंगे। तो इसके बाद जब पूरे क्वेश्चन पढ़ लिए तो फिर सेकेंड राउंड में मैंने कैलकुलेशन वाले किए, और जो क्वेश्चन हमसे नहीं बनते हैं तो उनको चैलेंज ही नहीं करना है, क्योंकि टाइम हमारे पास उतना ही है। और इस तरीके से मैंने पूरे क्वेश्चंस अटेम्प्ट किए।
आपने सफलता के लिए क्या-क्या माध्यम अपनाया और प्रैक्टिस का माध्यम क्या था?
हाँ सर, सफलता के लिए मेरा कोचिंग इंस्टीट्यूट जो मैंने ज्वाइन करी, चंदन इंस्टीट्यूट ज्वाइन की, वो मैंने मेरा माध्यम था। और मेरा स्टडी कैसे मैंने करी, एनसीईआरटी की बुक्स लगाई बहुत सी, और कुछ राइटर्स की मैंने बुक्स लगाई जो पुरानी थी, जो छः किताबें चलती थी, statics, dynamics, coordinate geometry, calculus, algebra को लेकर, तो वो लगाई मैंने। और इसके बाद मेन था उनको सबसे पहले उनको लगाने के बाद जैसे जैसे चैप्टर मैंने कवर किए, इसके बाद मैंने प्रैक्टिस सेट हल करी। प्रैक्टिस सेट ही बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। मैंने ऑनलाइन ऐसे परचेज़ करे हुए थे कुछ लास्ट ईयर के क्वेश्चंस जो थे, लास्ट ईयर के जो पेपर्स थे, उन सभी की प्रैक्टिस करी कि 2016 का जो पेपर था 19 में हुआ, उसके जितने भी लास्ट ईयर के पेपर थे मैंने उनको फिर से वही टाइमिंग के साथ अटेम्प्ट किया और मैंने देखा कि मैं कितने क्वेश्चन कर पाता हूँ। कहीं ना कहीं ये सब चीज़ें मेरे लिए बहुत ही लाभदायक रही।
आप स्वयं चलकर मिलने आए हैं, आपकी इच्छा थी कि नहीं एक बार मुझे सर से मिलना है, ये जो उत्कंठा आपके अंदर थी ये देखकर बहुत ही अच्छा लगा।
बिल्कुल सर, चंदा इंस्टीट्यूट में मैंने ऑनलाइन क्लास परचेज़ करी हुई थी और जिनमें से हमारे शिवम सर और रितेश पांडे सर और उत्कर्ष सर, तीनों टीचरों ने बहुत अच्छा योगदान दिया। समय समय पर उन्होंने प्रैक्टिस करवाई जो मेरे लिए बहुत अच्छी रही। और मैं इसीलिए मैं सर के सर से भी मिलने आया, आदरणीय वागेश सर से मिलने आया कि मैं सर उनसे मिलना चाहूँगा, और चूँकि शिवम सर से सबसे मिलना चाहता था कि कम से कम मैं देखूं कि कैसा क्या है। मुझे बहुत अच्छा लगा कि मैं सर से मिल पाया, क्योंकि उन्होंने कहीं ना कहीं बहुत से बच्चों को भविष्य बनाया है। तो इसके लिए सर को बहुत बहुत धन्यवाद।
तो आप भी ज़रूर सफल होंगे। आप सभी भाई बहनों को थैंक यू.